हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथ्स के ऐसे फर्स्ट के एग्जाम को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दिया गया। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों ये आपके मैथ्स के पेपर का सॉल्यूशन है। अब आप इसे देखकर अपना आंकलन करेंगे कि आपने कितना सही किया है और कितना गलत किया है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले सभी अपना यहाँ नाम लिखेंगे, यहाँ पर क्लास और सेक्शन लिखेंगे। क्वेश्चन है choose the correct answer in the MCQ. बच्चों यहाँ पर आपको सही आंसर चूज करना है। A match box has corners. एक माचिस के बॉक्स में कितने कोने होते हैं? ऑप्शन है जीरो, एट, सिक्स और टू। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड एट होते हैं। नेक्स्ट है eight hundred plus fifty plus fill in the blanks equal eight hundred fifty nine. It means बच्चों यहाँ पर हम एट हंड्रेड में फिफ्टी को प्लस कर लेंगे, कितने हो गए एट हंड्रेड फिफ्टी। अब हम इसमें कितने नंबर प्लस करें कि एट हंड्रेड फिफ्टी नाइन हो जाएं। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है नाइन एट सिक्स फाइव। तो आंसर है बच्चों option number first nine. Next है five more than one hundred twenty one is. One hundred twenty one से पाँच ज़्यादा कितने होते हैं? तो बच्चों कितने होते हैं? ऑप्शन है one hundred twenty six, one hundred twenty seven, one hundred sixteen and one hundred twenty three. तो बच्चों आंसर है option number first one hundred twenty six. Next है one hundred, one hundred fifty, two hundred. तो बच्चों इसमें हर बार कितने प्लस हुए हैं? फिफ्टी। तो यहाँ पर ऑप्शन है two hundred twenty, two hundred fifty, twenty five, one hundred fifty. तो बच्चों आंसर है option number second two hundred fifty. Next है height of water bottle is measured in. पानी की बोतल की लंबाई को किस में मापा जाता है? ऑप्शन है ग्राम, मीटर, किलोमीटर, सेंटीमीटर। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फोर सेंटीमीटर में। Now state true और फॉल्स। बच्चों यहाँ पर सही और गलत बताना है। One kilometre equal one thousand metre. एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? वन थाउजेंड। तो यहाँ पर लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट है a brick has six corners. एक ईंट जो है उसमें छह कोने होते हैं। तो बच्चे फॉल्स है, एक ईंट में आठ कोने होते हैं। नेक्स्ट है smallest three digit number is nine hundred ninety nine. तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होती है? नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो बच्चों ये भी फॉल्स है। तीन अंकों की छोटी संख्या होती है सबसे वन हंड्रेड। नेक्स्ट है length of pencil box is measured in centimetre. Pencil box की लंबाई को सेंटीमीटर में मापा जाता है। तो बच्चों हाँ ये ट्रू है। Our drawing sheet has three edges. एक ड्राइंग शीट जो है उसमें तीन किनारे होते हैं। तो बच्चों ये फॉल्स है, गलत है। एक ड्राइंग शीट में फोर किनारे होते हैं।
अब बच्चों answer the following questions using digits three five zero nine one make the smallest two digit number. बच्चों इन अंकों का यूज करके दो अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी है। तो बच्चों आंसर है टेन। नेक्स्ट है find the sum of forty two and forty seven. बच्चों इन दोनों का सम बताना है। फोर्टी टू में फोर्टी सेवन को प्लस करेंगे तो कितना हुआ, सेवन और टू नाइन, फोर और फोर एट, तो यहाँ पर लिखेंगे एट्टी नाइन। नेक्स्ट है what should be added in the number ninety two get the sum as one hundred. Ninety two में हम कितने नंबर प्लस करें कि हमारा जो आंसर हो वन हंड्रेड हो जाए। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है एट। हम हंड्रेड में से नाइन्टी टू को माइनस कर देंगे, कितना बचा एट। नेक्स्ट है write the number of ten less than five hundred. Five hundred से दस नंबर कम कितना होगा। तो बच्चों इसमें से हम फाइव हंड्रेड में से टेन को माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, फोर हंड्रेड नाइन्टी। नेक्स्ट है calculate the difference between one hundred twenty nine and one hundred twenty five. इन दोनों संख्याओं के बीच में कितना अंतर है। तो बच्चों यहाँ पर हम वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन में से वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को माइनस कर देंगे, कितना बचा फोर। तो बच्चों आंसर है four. Now pictorial based questions, count the number of triangles in the given picture. दी गई पिक्चर में ट्रायंगल्स की संख्या को गिनिए एंड राइट द आंसर. तो बच्चों कितने ट्रायंगल हैं, वन टू थ्री फोर। अब बच्चों ये हो गया कंप्लीट फाइव। तो यहाँ पर लिखेंगे number of triangles five. Next है descriptive questions. Question is Rahul has eight hundred sixty rupees. Rahul के पास आठ सौ साठ रुपए हैं। He bought clothes worth five hundred twenty nine rupees. उसने पाँच सौ उनतीस रुपए के कपड़े खरीदे। How much money is left with him. उसके पास कितने पैसे बचे। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है मनी लेफ्ट एट हंड्रेड सिक्सटी उसके पास थे, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन के उसने कपड़े खरीद लिए। तो बच्चों फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन को इसमें से माइनस कर देंगे तो कितना बचा, three hundred thirty one rupees Rahul के पास बचे। Now using digits three one zero make all possible three digit numbers. बच्चों इन डिजिट्स का यूज़ करके आप तीन अंकों की जितनी भी संभव संख्याएं बन सकती हैं उन्हें लिखेंगे। तो बच्चों आंसर है one hundred three, one hundred thirty, three hundred one and three hundred ten. Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.